ये तस्वीरें अपने दर्शकों तक हम पहुँचा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ढोला सदिया पुल का उद्घाटन कर दिया है। इस पुल से 60 टन के लड़ाकू विमान जो हैं वो गुजर सकते हैं और अर्जुन जो कि अट्ठावन टन का लड़ाकू टैंक जो है, माफ कीजिएगा, लड़ाकू टैंक अट्ठावन टन का वो तक इससे गुजरने की क्षमता रखता है और ऐसे ही पुल का उद्घाटन किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। उनके साथ सर्बानंद सोनोवाल मौजूद हैं, असम के मुख्यमंत्री, और जैसा हम आपको बार-बार बता रहे हैं उनके लिए ये दोहरी खुशी का मौका होगा क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन साल का समारोह मनाने उनके राज्य असम आए हैं और इसके साथ ही खुद सोनोवाल सरकार का एक साल पूरा हो रहा है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी वहां मौजूद हैं और चीन को मात देने वाला, चीन की चुनौती का भरपूर सामना करने वाला ये पुल जिसका उद्घाटन किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो देखिए रिबन काटते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके साथ मौजूद है असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी। तो पुल उद्घाटन का काम इसी के साथ पूरा हुआ। असम और अरुणाचल के बीच एक सौ पैंसठ किलोमीटर की जो दूरी है वो पांच घंटे कम हो जाएगी। तो आम जनमानस के लिए ये जो पुल है अपने आप में काफी अहम और इसके साथ ही सामरिक महत्व भी है इस पुल का। और इसके बाद जो वहां पर लोग मौजूद हैं बड़ी संख्या में, हाथ हिलाकर उनका अभिवादन स्वीकार करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ये देखिए आम लोग कितनी बड़ी संख्या में वहां पहुंचे हैं। इन्हीं लोगों के मत के बल पर, इनके वोट के बल पर बीजेपी ने पूर्वोत्तर में अपनी पहली सरकार असम में बनाई और तीन साल पूरे होने के मौके पर प्रधानमंत्री ने इसी राज्य असम को चुना जिसने इतना भारी मैंडेट सर्बानंद सोनोवाल की अगुवाई में बीजेपी को दिया था कि पीएम यहां आए हैं, उन्होंने पुल का उद्घाटन किया और आज दिन भर वो यहां पर रह के अपनी सरकार का तीन साल के जो कामकाज का लेखा जोखा है वो बताएंगे। अब गाड़ी के भीतर बैठते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जो यहाँ पे काम था, साढ़े दस बजे का वक्त मुकर्रर था और उसी हिसाब से ढोला सदिया पुल, एशिया का सबसे लंबा पुल, इसका उद्घाटन किया पीएम नरेंद्र मोदी ने। अब वापस वो अपनी गाड़ी में बैठ गए हैं। इसके बाद जो उनका आगे का कार्यक्रम है अब वो जारी रहेगा। और आपको बता दें कि पौने पाँच बजे बाकायदा एक रैली को संबोधित करने वाले हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहीं असम में, जिसमें वो ये बताएंगे कि तीन साल में मोदी सरकार कितनी खरी उतरी है जनता की उम्मीदों पर।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।